जीव विकास कैसे हुआ? नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम सोनिया है। आज बात करेंगे कि जीव का विकास कैसे हुआ। वीडियो पूरी देखना और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करें। आज से 460 करोड़ वर्ष पूर्व धरती बादलों के कणों के इकट्ठे होने के कारण अस्तित्व में आई थी। अस्तित्व में आने के कुछ करोड़ वर्ष बाद किसी ग्रह के टकराने के कारण इसका अंदरूनी तापमान इस हद तक बढ़ गया था कि इसका सारा पदार्थ ही पिघली हुई हालत में बदल गया। परिणामस्वरूप पृथ्वी के भारी कण इसकी केंद्रीय कोर में जमा हो गए और हल्के कण इसकी पपड़ी पर तैरने लग पड़े। इससे करोड़ों वर्षों बाद ये ठंडी होनी शुरू हो गई और इसके आसपास उड़ रही भाप भी बरसात के रूप में इस पर बरसने लगी। इस तरह धरती पर समुंदर ने जन्म लेना शुरू कर दिया। पृथ्वी के चारों ओर के वायुमंडल की गैसों के बीच जब आसमानी बिजली गुजरी तो इसने ऐसे कार्बनिक पदार्थों को जन्म दिया जो क्रमवार ढंग से जुड़कर जीवों की शारीरिक रचना के लिए जरूरी न्यूक्ली प्रोटीन बनाने के योग्य थे। ये कार्बनिक पदार्थ करोड़ों वर्ष समुंदर में जमा होते रहे। इस तरह हमारे समुंदरों में लिसलिसा पदार्थ जमा होना शुरू हो गया। इस पदार्थ के जुड़ने से सबसे पहले एक सेल वाले जीव अस्तित्व में आ गए। पहले जीव 1964 में जे जे रामसे नाम के वैज्ञानिक ने उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के कई स्थानों से ऐसी चट्टानों के टुकड़े इकट्ठे किए जिनमें समुद्री काई के निशान मौजूद थे। चट्टानों में मौजूद यूरेनियम और सिक्के की मात्रा के अनुपात से पता लगता है कि ये चट्टानें 350 करोड़ वर्ष पुरानी हैं। यह अनुमान लगाया गया है कि आज से 380 करोड़ वर्ष पहले धरती के समुंदरों में पहले जीवन की शुरुआत हुई थी। जीवन अणुओं की बनावट कुछ उलझन भरी हो गई। उन्होंने आर एन ए के अणु बनाने शुरू कर दिए। वैज्ञानिकों का विचार है कि यह आर एन ए अणु अपने एक जैसे और अणु पैदा करने, अपने आप को बदलने और बढ़िया का चुनाव करने योग्य थे। आर एन ए अणुओं ने माँ बाप के गुण संतान में प्रवेश करवाने वाली अपनी योग्यता आज के डी एन ए सेलों को सौंप दी है। इसके बाद एक सेल वाले जीव अस्तित्व में आ गए। इस तरह उस समय में समुंदरों पर इस एक सेल वाले जीव का ही राज रहा। लगभग 343 करोड़ वर्ष जीवन सिर्फ समुंदरों में ही विचरता रहा। 300 करोड़ वर्ष पूर्व धरती से मिली चट्टानें जंग रहित थी।
इससे सीधा होता है कि उस समय धरती पर ऑक्सीजन नहीं था। इसके बाद यहाँ साइनोबैक्टीरिया नामक सूक्ष्म जीव पैदा हुआ। इस प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा पानी से हाइड्रोजन लेकर और सूर्य की रोशनी से खुराक तैयार करनी शुरू कर दी तथा ऑक्सीजन पैदा होनी शुरू हो गई। इस समय के बाद वाली सारी चट्टानें जंग भरपूर हैं। इस तरह धरती के वायुमंडल में 200 करोड़ वर्ष पूर्व तक ऑक्सीजन काफी मात्रा में पैदा हो गई और पानी में ही घुल गई तथा इस ऑक्सीजन रूपी गिलाफ ने पुलाड़ से आने वाली खतरनाक किरणों को रोकना शुरू कर दिया। इस तरह समुंदरों में एक अरब वर्ष पूर्व एक सेल वाले सादे जीव के रूप में जीवन अंगड़ाई लेने लग पड़ा। इस तरह इस नीली समुंदरी काई से कई प्रकार के पौधे पैदा हो गए। हम इस बात को भली भांति जानते हैं कि पौधों और जंतुओं में अधिक फर्क नहीं होता। कई जीव ऐसे भी होते हैं जिनमें अधिकतर गुण पौधों वाले ही होते हैं। वायरस एक ऐसा जीव होता है जो लाखों वर्ष एक ही हालत में पड़ा रहता है, परंतु जब उसे कोई जीवित चीज मिल जाती है तो उसके संपर्क में आकर बढ़ने तथा और जीव पैदा करने शुरू कर देता है। इसलिए इसे सजीव और निर्जीव वस्तुओं के मध्य में रखा जाता है। इस तरह प्रारंभिक समुद्रों में उनसठ करोड़ वर्ष पूर्व काय और स्पंज के पौधे जैसे जीव अस्तित्व में आ गए। इनके बहुत गुण पौधों से ही मिलते जुलते थे। इन जीवों में रीढ़ की हड्डी नहीं होती थी। जीवन की पहली अंगड़ाई के पहले चिन्ह ये बारीक बारीक जीव ही थे, जैसे हाइड्रा, जेलीफिश, घोंघे, सिप्पियां, वनस्पति जीवों के डंठल और फूल मात्र, समुद्री घास और कुछ नर्म सिर वाले कीड़े। इस तरह ये पौधे और जीव करोड़ों वर्ष से समुद्री तल पर जमा होते जा रहे हैं। आज मिलने वाली चट्टानें जो किसी समय इन प्राचीन समुद्रों के नीचे होती थी, इन पौधों और जीवों के इतिहास की गवाही भरती हैं। समुद्री तल पर जमा हुए शंख, सिप्पियां और घोंघे करोड़ों वर्षों के दबाव के कारण चूने वाली चट्टानों में बदल गए। आज से सत्तावन करोड़ वर्ष पूर्व समुंदर में ही ट्रिलोबाइट नाम का ऐसा कीड़ा पैदा हुआ जो बूटा जूं की तरह ही था और यह अपने शरीर को गेंद की भांति इकट्ठा कर सकता था। इससे लाखों साल बाद समुंदरी बिच्छू भी अस्तित्व में आ गए। धीरे धीरे इनका आकार बढ़कर नौ फुट तक हो गया था। अभी तक जमीन पर जीवों तथा पौधों का कोई निशान नहीं था। मछलियों तथा रीढ़ की हड्डी वाले जीवों ने अभी धरती के इतिहास में शामिल होना था। जैसे जैसे मनुष्य इन चट्टानों से सबूत इकट्ठे करता जाता है, उसे लाखों ही ऐसे जीवों और पौधों के फासिल मिलते हैं जो आज धरती पर नहीं हैं। जिन पौधों और जीवों के आज वह देखता है वे उन नस्लों से हजारों गुना बढ़िया हैं जो करोड़ों वर्ष पूर्व धरती पर उपलब्ध थी।
इस बात की मनुष्य को खुशी भी होती है कि हर नस्ल अपने पूर्वजों से अधिक चेतन और शारीरिक पक्ष से अधिक ताकतवर होती गई है। दांत और आंखें। पचास करोड़ वर्ष पूर्व की पुरानी चट्टानों से एक ऐसा जीव भी मिला है जिसके दांत और आंखें निकल आई थी। इससे पहले जीव नहीं देख सकता था और नहीं चबा सकता था। डेबोलियन सिलों से मिले मछलियों के फासिल इस बात की गवाही भरते हैं कि इस समय में मछलियों का विकास भी हो गया था। लगभग 40 करोड़ वर्ष पूर्व सीलोकेंथ नाम की मछली भी इन समुंदरों में मिलने लग गई थी। वैज्ञानिकों का विचार था कि इसकी नस्ल धरती से सदा के लिए लुप्त हो चुकी है, परंतु 1938 में यह अचानक ही नज़र में आ गई। यह मछली धरती पर रहने वाले सभी रीढ़धारियों की जन्मदाता है। हजारों ही किस्म की मछलियां समुंदर पानी में शिकार ढूंढती और अपनी संतान में बढ़ोतरी करती हुई नजर आती थी। इन मछलियों के आकार वैसे बहुत बड़े नहीं थे और आम। सीलोकेंथ प्राचीन समुंदरों में रहने वाली चालीस करोड़ वर्ष पुरानी मच्छी, जिसके बारे वैज्ञानिकों का कहना था कि यह सात करोड़ वर्ष पहले लुप्त हो चुकी है, मगर यह 1938 में भारत के पश्चिमी समुंदर में मिल गई। मछलियां एक फुट से छोटी ही थी, परंतु समय बीतने के साथ इनमें से कुछ के शरीर 20 फुट तक लंबे हो गए थे। इन मछलियों के पूर्वज ऐसे नर्म शरीर वाले कीड़े थे जिनके मुंह में दांत और शरीर में रीढ़ की हड्डी मौजूद थी। इस युग में ही पहले दूध पिलाने वाले जीव और पंखों के बगैर कीड़े पैदा हो गए थे। 25 करोड़ वर्ष पूर्व होरसी नामक कीड़ा धरती पर पैदा हो गया। इसके पांच पैरों की जोड़ियां होती हैं। रेत के किनारे मादा अंडे जमा कर देती थी और नर इनको से देता था। दरअसल अंडे के ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट की सख्त तह ने समुद्री जीवों को जमीन के ऊपर रहने योग्य बना दिया था, क्योंकि जनन का ये तरीका जमीन पर अपनाया जा सकता था। जमीन पर हरियाली कैसे आई? अब तक मिले सबूतों से एक बात बिल्कुल ही स्पष्ट हो गई है कि आज से सैंतीस करोड़ वर्ष पूर्व जमीन पर जीव और पौधों की कोई नस्ल नहीं थी। सारी जमीन पथरीली थी तथा ज्वालामुखी और बर्फ के तोदों द्वारा दूर दूर तक बिखरी चट्टानें ही नजर आती थी। वीरान स्थानों पर गिर रहे पानी के झरने, नदियां और नाले जरूर दिखाई देते थे। बहुत सारे स्थानों पर ज्वालामुखी आग उगलते हुए भी दिखाई देते थे। समुंदरों में पानी की लहरें और ज्वारभाटे अब की भांति ही आते रहते थे।
गर्मी, बरसात, सर्दी और बसंत चारों मौसम अब की तरह ही थे। चाहे धरती पर खिलने वाले फूल और बरसात के मौसम में बढ़ने फूलने वाले वृक्षों का कोई अस्तित्व नहीं था, क्योंकि जमीन पर चट्टानें तोड़ने वाले घास और काई ने अभी पैदा होना था, इसलिए यहाँ की सारी भूमि पथरीली ही पथरीली थी। जमीन को नर्म करने वाले गंड गंडोए भी अभी पैदा नहीं हुए थे। समुंदर से दलदल की ओर धीरे धीरे समय ने करवट बदली और कुछ जीवों तथा पौधों ने गहरे समुंदरों की बजाय कम गहरे समुंदरों में अपने आप को उगाना। सेमुरिया। सेमुरिया एक जैसे जीव था जो रेंग कर चलने वालों जीवों की मध्य श्रेणी थी। साइनोगनेथस भी ऐसा एक जीव था। सीख लिया। कभी कभी पानी की लहरें उन्हें दलदली इलाकों या समुंदरी किनारों पर ले आती थी। धरती की अंदरूनी गर्मी के कारण कई बार समुंदर तल ऊपर उठ गए और इनके बीच वाले पौधे को मजबूरीवश जमीन पर ही उगना पड़ा। इस तरह ये पौधे जमीन में अपनी जड़ें लगानी सीख गए। गीले स्थानों पर उगने वाले पौधे काई और मांस ही सबसे पहले जमीन पर प्रवेश करने वाले जीवित पदार्थ थे। इसके बाद खुबों ने भी अपनी हाजिरी लगवा दी। अब तक पैदा हुए पौधों के न ही पत्ते थे और न ही तना होता था। फरन ऐसे पहले पत्ते और तने वाले पौधे थे जो इन बीजों वालों पौधों से होकर देवदार और चील जैसे वृक्ष पैदा होने शुरू हो गए। फूलों वाले पौधे और वृक्ष तो सिर्फ पंद्रह करोड़ साल पहले जमीन पर विराजमान हुए हैं। जमीन पर कीड़े मकोड़े आए। पौधे वैसे तो जमीन पर आने में जीवों से आगे थे, परंतु इनमें समय का फर्क बहुत कम था। मनुष्य जीवन के लिए लाखों साल बहुत लंबा समय होता है, परंतु धरती के 460 करोड़ वर्ष के इतिहास में इस समय का बड़ा महत्व नहीं है। पौधों के कुछ लाख वर्ष बाद ही कान खजूरे, बिच्छू, कॉकरोच, टिड्डे तथा और कीड़े मकोड़े दलदलों में से गुजरते हुए जमीन पर रहना सीख गए। समुंदरी पानी में आज भी मिलने वाली फेफड़ों वाली मछली इस बात की गवाह है कि धरती पर रेंग कर चलने वाले जीव जंतु समुंदरों में से आए थे। इस समय के कीड़े मकोड़े आकार में बहुत बड़े होते थे। कईयों के आकार तो तीन फुट तक पहुंच जाते थे। मौसम ने कुछ करवट बदली और धरती पर लंबे समय के लिए बर्फानी युग आ गए। इससे धरती पर उपलब्ध पौधे इतने पथरा गए कि आज धरती के नीचे मिलने वाली कोयले की खानें इन पौधों की ही बनी हैं। चाहे इस बर्फानी युग में पौधों और जंतुओं की अधिकांश नस्लें अलोप हो गई, परंतु कुछ ने आसपास के वातावरण के मुताबिक अपने आप को बचाना सीख लिया। इस समय के ऐसे जानवरों के पथरात भी मिले हैं जो अपने अंडों से बच्चे निकालने के लिए इनको मुर्गियों की भांति सेते रहते थे। इस तरह न ही ये पानी में अंडे देते थे और न ही इनके गले में गलफड़े थे।
इस ढंग से समुंदर से आए ये जीव धरती पर रहना और अपनी नस्ल को बढ़ाना सीख गए। परंतु अभी तक फूलों वाले पौधे और इनसे शहद प्राप्त करने वाली मक्खियां व तितलियां अस्तित्व में नहीं आई थी। सांप और मगरमच्छ। समय की तब्दीली से धरती पर गर्मी पड़ने लग पड़ी, जिससे सर्द मौसम के जीवों की कई नस्लें अलोप हो गई, परंतु गर्मियों में चुस्त होने वाले जीव अस्तित्व में आ गए। इनमें सांप, कच्छू, घड़ियाल, मगरमच्छ, मेढक और गिरगिट जैसे जीव विचरने लगे। व्हेल मछलियों और वोया सांपों में उनके पेट में टांगों की हड्डियों की मौजूदगी दर्शाती है। व्हेल मछलियां का विकास जमीन पर रहने वाले थनधारी जीवों से और वोया सांपों का विकास छिपकलियों से हुआ है। आज से 24 करोड़ वर्ष पूर्व इन जीवों से ही विकास करके आज के पशु और पक्षी अस्तित्व में आए हैं। वैसे इन जीवों को लंबे समय तक धरती पर मिलने वाले बड़े जीवों के कारण गुप्तवास में ही रहना पड़ा और इसी कारण लंबे समय तक ये अपनी नस्लों के शारीरिक आकार में अधिक विकास नहीं कर सके, परंतु इन्होंने अपना अस्तित्व कायम रख कर ही आज मिलने वाली जंगली जानवरों के अस्तित्व की शुरुआत की। धरती पर लगभग 15 करोड़ साल डायनासोर जैसे बड़े और भयानक जीव ही राज करते रहे हैं। इनके शरीरों की हड्डियां दर्शाती हैं कि इनकी लंबाई चौरासी फुट तक होती थी और बैठते समय ये सौ फुट जगह घेरते थे। एक जगह बैठकर ही ये सैकड़ों वृक्षों की टहनियां चर जाते थे, क्योंकि इनमें से अधिकतर शाकाहारी थे, इसलिए आमतौर पर ये मांसाहारियों का शिकार बन जाते थे। मजबूर होकर इनकी रेंगने वाली कुछ नस्लों का झुकाव समुंदर की ओर हो गया, इसलिए इनमें से कुछ उसी समुंदर में चले गए जहां से इनके पूर्वज निकलकर धरती पर आए। आज समुंदरों में मिलने वाली थनधारी व्हेल मछली इन डायनासोरों का ही एक रूप है। पक्षी कैसे बने? जब डायनासोरों की नस्ल के छोटे छोटे जीव मांसाहारी जीवों का मुकाबला न कर सके तो इनमें से कुछ पहाड़ी स्थानों पर कूच कर गए। हालतों की मांग के अनुसार उन्होंने अपने शरीरों को ठंड से बचाने के लिए छोटे छोटे पंख उगा लिए। ये छोटे छोटे पंख उन्हें पहाड़ों में ऊंची चोटी से नीचे वाली चोटी तक आने में सहायक होते थे। लाखों सालों के अभ्यास से आखिर ये छिपकलियां उड़ना सीख गई और एक समय ऐसा भी आया जब धरती पर चारों ओर ये छिपकलियां ही उड़ती हुई नजर आती थी। इस तरह ये पहले जब छिपकली उड़ने लग पड़ी, पक्षी बन गए। शुरुआती दिनों में ये पक्षी समुद्री मछलियां खाकर गुजारा करते थे। उनके अगले पैर आज भी एंटार्क्टिका में मिलने वाले पक्षी पेंगुइन जैसे होते थे और इनके पंख कीवी जैसे होते थे। धरती आर्कियोप्टेरिक्स एक ऐसा जीव था जो पंछियों और जानवरों में मध्य श्रेणी समझा जाता था, जिसके पंखों के बीच वाली हड्डियों ऊपर भी पंजों के निशान थे। की चट्टानों से मिले आर्कियोप्टेरिक्स नामक जीव के पिंजर इस बात का सबूत हैं कि रेंगने वाले जानवरों से ही उड़ने वाले पक्षी अस्तित्व में आए थे। इस पक्षी में उड़ने वाले और रेंगने वाले दोनों तरह के जीवों के गुण मौजूद थे। आज से साढ़े छह करोड़ वर्ष पूर्व धरती पर घटी किसी बड़ी दुर्घटना के कारण डायनासोरों की नस्लें धरती से सदा के लिए अलोप हो गई। आज वैज्ञानिकों के पास इस बात के पक्के सबूत हैं कि साढ़े छह करोड़ वर्ष पूर्व एक बहुत ही बड़ा उल्कापिंड धरती से आ टकराया था। वैज्ञानिकों ने ब्राजील में उस स्थान का भी पता लगा लिया है जहां वो उल्का गिरी थी। इस उल्कापिंड के टकराने से इतनी धूल उड़ी थी कि उस धूल ने कई वर्षों तक धरती पर सूर्य की रोशनी ही नहीं पड़ने दी। इसलिए धरती पर उपलब्ध सारी वनस्पति मुरझा गई। उस समय टकराए उल्कापिंड ने पूरी धरती की परतों में एक ऐसी तह बिछा दी कि फासिलों की खोज में लगे वैज्ञानिकों को वह तह स्पष्ट नजर आ जाती है। इस तह के नीचे तक ही डायनासोरों के फासिल प्राप्त होते हैं। इस घटना के कारण जीवों की 90 प्रतिशत नस्लें खुराक की कमी के कारण सदा के लिए अलोप हो गई थी। परंतु इन डायनासोरों के अस्तित्व के सबूत कलकत्ता के अजायब घर में पड़े बड़े बड़े हड्डियों के पिंजर हैं। प्रारंभिक पशु। प्रारंभिक पक्षियों की तरह ही प्रारंभिक पशुओं को भी दुश्मनों से बचने के लिए ठंडे स्थानों का सहारा लेना पड़ा। नई हालतों के अनुसार नए स्वभाव और ने उनके अंगों पैरों की बनावट में तब्दीलियां ला दी। ये ठंडे खून की जगह गर्म खून के मालिक बन गए। पंखों के स्थान पर बाल आ गए। अंडों को बाहर निकालकर गर्माइश देने की बजाय इन्होंने अपने पेट में ही रखना शुरू कर दिया। इस तरह उन्होंने अंडे देने की बजाय संतान को जन्म देना और भोजन मुंह द्वारा खिलाने की बजाय दूध पिलाना शुरू कर दिया। इस तथ्य का सबूत आज भी धरती पर मिलने वाले ऐसे जीव हैं जो देते तो अंडे हैं परंतु अपने जीवों को दूध भी पिलाते हैं। इसके बाद धरती पर ऐसा युग आया जिसमें धरती पर बहुत बड़ी उथल-पुथल हुई। ज्वालामुखियों ने आग उगलने का काम तेज कर दिया और पृथ्वी के कई क्षेत्रों में दिखाई देने वाले बड़े बड़े पहाड़ों की लड़ियों ने अस्तित्व में आना शुरू कर दिया। वर्तमान महाद्वीपों की दूरियां बढ़ने लगी और ये 15 सेंटीमीटर प्रति वर्ष एक दूसरे से दूर हटने लग पड़े। महाद्वीपों में बढ़ रही इस दूरी ने आज के प्रशांत महासागर और अंध महासागर के आधुनिक समुद्री रूप को जन्म देना शुरू कर दिया। जंगली जानवर। पृथ्वी पर घास पैदा होने के कारण बेशुमार चारगाहें पैदा हो गई थी।
जो थनधारी अलोप हो गए थे उनसे भी चमत्कारी घास खाने वाले पशु और इन्हें मारने वाले जंगली जानवर अस्तित्व में आ गए। इन नए थनधारी पशुओं में एक खास किस्म का गुण था कि ये अपनी नवजन्मी संतान को दूध पिलाते थे और अपने साथ ही रखकर पालते पोसते थे। इस तरह इन थनधारी पशुओं ने झुंड में इकट्ठे रहना सीख लिया। धीरे धीरे इस ढंग से सामाजिक चेतना में विकास होता रहा। वैज्ञानिकों के पास इस बात के सबूत हैं कि जैसे जैसे पशुओं की सामाजिक चेतना बढ़ती गई वैसे वैसे इनके दिमाग का आकार भी बढ़ता रहा। धीरे धीरे इनमें चेतना बढ़ती गई और इनके झुंडों का आकार बढ़ता गया। इस तरह समय चलता रहा और हमारे आज के पशु शेर, चीता, गधा, घोड़ा, भैंसे और हिरन आदि अस्तित्व में आ गए। इनमें हाथी जैसा जानवर मैमथ भी था जो पंद्रह हजार वर्ष पूर्व धरती से लुप्त हो गया। आज भी इनके पूरे के पूरे शारीरिक ढांचे साइबेरिया के बर्फीले मैदानों में मिलते हैं। यदि हम प्राचीन सिलों में मिले घोड़े के पिंजरों का अध्ययन करें तो हमारी हैरानी और भी बढ़ जाती है। उत्तरी अमेरिका में मिले साढ़े पाँच करोड़ वर्ष पुराने पिंजर बताते हैं कि इस समय घोड़े का कद सिर्फ बिल्ली के आकार का ही था। छोटा सिर और छोटी गर्दन के साथ ही इसके पंजे में चार अंगुलियां ही थी। दो करोड़ वर्ष बाद इसका आकार बकरी जितना हो गया और पंजे से एक अंगुली और अलोप हो गई और अब अंगुलियों की गिनती सिर्फ तीन ही रह गई। लगभग एक करोड़ वर्ष पूर्व घोड़े का आकार आज के गधे जितना हो गया। आधुनिक घोड़ा आज से चार लाख वर्ष पूर्व ही अस्तित्व में आया है। घोड़े के विकास का अध्ययन करते समय इसके दांतों और दिमाग के विकास की कहानी और अधिक स्पष्ट रूप में सामने आती है।